प्रेंड वर्षा थैस वीडियो में हम पीएच उय्च एक्जाम के 2015 के रीजनिंग के पेपर के बारे में डिसकस करेंगे तो चलिए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेकिन वीडियो क्चाट करने से पहले प्लीज में चानल को सब्सकाइब कर देजे और अगर आप जिस तरह संबंदित है रोगी से उसी तरह शिक्षा निम्लेकित मैं से किसे संबंदित है तो friends हमें यहां बताने है कि जैसे आउश्धी संबंदित होती है रोगी से तो शिक्षा किसे संबंदित है अध्यापक से विध्याले से विध्यार्ती से या फिर सिक्षन से friends तो हाँ पर option C सही है Next है signal traffic के संबन्द पर आधरेश सादरश्य सब्द योग में छाटे यानि कि जिस तरह signal जरूरी है traffic के लिए उसी प्रकार इसमें से ऐसे कौन सी चीज़ है जो कि उसके लिए जरूरी है जिसी कि lens प्रकाश के लिए जरूरी नहीं है ब्रेक पईये के लिए बांध नदी के लिए या फिर दरवाजा घ्रह के लिए तो friends पईये के लिए break ये भी important नहीं है दरवाजा घ्रह के लिए ये भी इतना important नहीं है जिस तरह से बांध important है नदी के लिए तो यहाँ पर option C हमारे यहाँ पर correct है signal traffic को कम करता है और बांध नदी के भाव को रोकती है तो यहाँ पर option C हमारा सही है next है इन में से कौन सी संख्या श्रंकला के रिक्त पत की पूर्ती करती है जैसे कि यहाँ पर आपको एक series दे रखी है 1, 3, 5, 9, 11, 9, 13 तो इसके बाद क्या आना है तो गता है यह friends यहाँ पर पहले हमें friends इन दोनों के पीच में देखना पड़ेगा कितना difference है यानि कि एक के बाद 3 एक का difference आया तीन के बाद 5 एक का difference आया पांच का नो आया हमारा difference यहाँ पर 4 का फिर यहाँ पर आया हमारे 11 दो का difference फिर आया हम यहाँ पर हमारा ч originally olarak तो यहाँ पर मारे अगें किस की इंगा डिफ्रेंश मैंगा फ्रीर इका यहां पर दार्यच मारे चार डीफिररेंश पिर फिर अगेन दो का, फिर यहाँ पर अगेन एक का, कितने का डिफरेंस आएगा, तीन का, तो यहाँ पर जो हमारा राइट आउनसर होगा, वो होगा option A, जो की है 17. next question पर आते हैं, अक्षरों के उस समूग को चुनिए, जो समान पैटर्ण के अनुरूप नहीं है, यानि हमें यहाँ पर पैटर्ण पता लगाना है, जैसे कि P के बाद R आया है, यानि कि P Q R, एक यहाँ पर बीच में गया, R S D, यानि कि again 1, T U V, again 1, V W X, again 1, and X Y Z, again 1. next है E, C, again 1, D, again 1, G, again 1, आच गया यहाँ पर, again J गया, again N गया, तो यह दोना हमारे सही हैं, अब हम आते हैं, यहाँ पर M पर, M, N, O, again 1, O, P, Q, R, तो यहाँ पर दो आ गया, तो friends हमें आगे जाने की ज़रोती नहीं है, यहाँ पर हमारा option C correct है, next question पर आते हैं, इनमें से जो अन्यत तीन से भिन है, उसे चुने हैं, यानि कि हमें बताना है, इनमें से कौन सी सबसे भिन है, first है वर्षा, फिर है तड़ित, जिसको लाइटिंग बोलते हैं, जो कि बादल में चमकती है, फिर है बादल, फिर है बजरपाद यानि ठंडर, तो friends आपने देखा कि यहाँ पर तीन शब बिलकुल सेम हैं, जबकि एक बिलकुल अलग है, वर्षा, तड़ित और वजरपाद, यह तीनो एक ही हैं, जबकि बादल यहाँ पर अलग है, तो यहाँ पर जो इसका आंसर होगा, वो होगा option C, बादल, next है भिन संख्या समू को चुनिए, आएग संख्या दे रखे, जैसे कि 6529-8347-3479 या फिर 6583, तो बताए friends इसका कौन सा आंसर होगा, आपको कौन सी संख्या लगती है, जो यहाँ पर भिन है, A option सही है B option सही है C option सही है या फिर D option सही है इसमें से कौन सा ऐसा option है जो कि यहाँ पर सही है तो friends इसमें हमें देखना होगा देखें यहाँ पर 6, 5, 2, 9 यह किसी भी तरह का अगर हम square देखें हैं cube देखें हैं तो यह 4 ही संख्य है ना तो किसी की square है ना ही एक cube है तो हमें इन दोनों को जोड़ना होगा तो देखना होगा यह जोड़ के कितना answer निकलता है 6 को 5 में count किया 6 and 5 कितना होता है यहाँ पर हमारा 11 और 2 और 9 कितना होता है हमारा 11 next है 8 और 3 कितना होता है हमारा 11 और 4 और 7 कितना होता है हमारा 11 next है 3 और 4 कितना होता है हमारा 7 and 7 and 9 हमारा कितना होता है 16 तो यह अलग है again दूसरा और देख लेते हैं 6 और 5 कितना है हमारा 11 8 और 3 हमारा कितना है यहाँ पर यह भी 11 है तो friends यहाँ पर हमारा option C different है तो यहाँ पर option C हमारा correct है टॉक्सिक, चार टोट मेन का अर्टाथ पर रहे है, salt is killer, and टे से पे सैट का अर्थ है, avoid each toxic killer, इस कूट के अनुसार कॉफी का क्या ताथ पर रहे है, तो हमें बताना है कॉफी का क्या है, फ्रेंड्स देखें यहां पर हम देखें कॉफी किसी और में नहीं आया है, हम देखते हैं similar words, इस यहां पर दे रखा है, इस second word में भी दे रखा है, second sentence में, तो देखते हैं, यहां पर चार and chant दोनों का सेम है, तो इसका मतलब तो हो गया, यहां पर चार, ठीक है, next है toxic, toxic किसमें दे रखा है हमारा यह third sentence में दे रखा है तो यहाँ पर हमारा कौन सा word निकल कर आया toxic का मतलब यहाँ पर हम बोल सकते हैं say toxic का हो गया say क्योंकि दोनों ही sentence में toxic है और say match कर रहा है तो यहाँ पर जो अब हमारा निकल कर आया coffee का जो right answer है वो हो जाएगा हमारा correct है next आते हैं किसी कूट भाषा में DOG का मतलब है 433 तो cat का क्या मान होगा तो हमें बताना है DOG का मतलब यहाँ पर 433 तो cat का मान क्या होगा अब बताए फ्रेंड्स आप खुदी कि यह किस तरह से 433 आया है यहाँ पर DOG का देखे फ्रेंड्स अगर हम 433 इसको निकालते हैं तो अगर हम इनको देखें कि A B C D चीक है 1 2 3 4 D तो हमारा 4 हो गया लेकिन ओ हमारा 33 नहीं होगा तो हमें यहाँ पर एक table बना के चलनी होगी पूरी जैट तक यहाँ पर जगा नहीं है आप लोग अपनी rough copy में बनाएगा मैं जस तरह से आपको बता रही हूँ A B C D आपने 1 2 3 4 लिख लिया अब D के बात क्या आता है E F G H तो इसको लिखिए again 1 2 3 4 तो इस तरह से आपको again and again repeat करके 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 पर लिखना है Z तक तो वहाँ पर आप देखेंगे कि D 4 है O पर again 3 आ रहा है and G पर again 3 आ रहा है तो यहाँ पर आपका निकल कर आ गया dog का 4 3 3 same उसी according आप cat का निकाल सकते हैं जैसे कि C, A, T C, A, T में देखी friends C में यहाँ पर क्या आया 3 A में यहाँ पर क्या आया 1 अब T बचा तो friends अगर आप इसी तरह से पूरे table बना होगे तो T पर आपका आएगा 4 तो यहाँ पर जो आपका option होगा इसे comment section में लिख सकते हैं next है यदि management को 123-24-51536 के रूप में कूटबद किया जाए तो get को किस परकार कूटबद किया जाएगा यह option से हमारे पास 4562-5213-2365 और 4265 तो बताना है management इस तरह से लिखा गया है तो get किस तरह से लिखा गया होगा तो friends हम यहाँ पर लिख लेते हैं management जी आया है देखिए friends यहाँ पर जी management में भी आया है तो 1,2,3,4,5 1,2,3,4,5 तो जी का मतलब क्या हो गया 4 से आप यहाँ पर भी देखिए जी का मतलब यहाँ पर 4 दे रखा है अब आते हैं हम A पर A यहाँ पर हमारे given है A का मतलब यहाँ पर क्या है 2 तो हमने निकाल लिए 2 आप हमारे पर दे रखा है T last में यहाँ पर T है यहाँ पर इसका meaning क्या दे रखा है 6 तो हमने ले लिए 6 हम देखते हैं E तो E में यहाँ पर दे रखा है 5 E के लिए तो हमारा क्या आंसर आया है 4265 देखिए friends 4265 यहां आंसर है जी हाँ यहाँ यहाँ पर option D हमारा बिलकुल correct है तो यहाँ पर हमारा जो get का जो good word निकल कर आएगा वो गाट 4265 इसी तरह से आपको अपने exam में करने हैं को देखना है कि यहाँ पर जो word दे रखे हैं उसमें कौन सी series बन रहे है, series नहीं बन रहे है तो सबसे पहले तो friends आप कुछ मत करिए कोई भी series मत देखिए सबसे पहले यह देखिए कि जो आपको word वहाँ पर given है और जो आपको word बनाना है उन दोनों में जो numbering है वो दोनों same है या नहीं, जो words है same है नहीं, अब देखिए जैसे friends यहाँ पर get दे रखा, get तो यह चारो word क्या है हमारे management में आ रहे हैं, तो सबसे पहले आप यह देख लीजे कि management के लिए जो यहाँ पर word use किया हुआ है वही word आपको बनाना है उसमें से तो आपका answer निकल कर आ जाएगा क्योंकि इस तरह के questions में mainly इसी तरह से इसका solution किया जाता है हम next आते हैं रेखा, जिसका मुख दक्षण की होर है वह बाई और मुरती है और 15 मीटर चलती है फिर वह अपने बाई मुरती है हम यहाँ पर बनाए रेखा, हम मानते हैं रेखा यहाँ खड़ी है अब वो अपने मुख दक्षण की और करती है तो रेखा ने यहाँ पर अगर वो खड़ी है तो उसने दक्षण की और मुख किया अब दक्षण की और मुख करने के वह बाई और मुड रही है अब फिर वह अपने बाएं मुढती है, यानी कि अगेन वह वाएं बुणी अगेन हमने उसको बाएं मोड़ा, अब वह 7 km चलेगी, तो यह हो गया उसका 7 km फिर वह पक्ष्चिम के ओर मुक्हे हुए 15 मीटर चलती है, यानी कि अब उसे पक्षिम के ओर करना है और यहां से उसने starting की थी, यह उसका starting phase है, ठीक है, तो यहां पर हमें देखना है कि अब वो कितने किलो मीटर है, तो friends, 7 तो आप यह ले लीजिए, 7 किलो मीटर यह है, और यहां पर उसने, वो यहां तो चली नहीं है, क्योंकि वो यहीं खड़ी थी, तो वो 7 किलो मीटर है, त अगर आपको कोई भी doubt हो, तो आप बता सकते हैं, इस question को दुबारा से discuss कर लेंगे, अब next question है, A, B, C, D, E, तथा F, 6 मित्र एक ब्रत के केंद की और मुक करके बैठे हैं, C, A, V, E के मद्द है, F, D और B के मद्द है, B, E के ठीक पाए हैं, अब निमनिकित प्रशनों के उत् दीजिए, तो पहले तो friends, सबसे पहले आप जिस तरह से मैं यहाँ पर आपको table बना के दिखाऊंगी, उसी तरह से आपको बनाने हैं, क्योंकि हम अपने questions लेने के लिए उसको rough कर देंगे, तो आप उसी तरह से पहले बना लीजिए, तो friends, यहाँ पर यह एक ब्रत की बात क 1, 2, 3, 4, 5, and 6, ठीक है, अब यह बोल रहा है, C, A वा, E के मद्द है, C जो है, वो A और E के मद्द है, तो आप कोई point ले लीजिए, हमने बठाया C को यहाँ, A और में E के मद्द है, तो friends, A यह भी हो सकता है, E यह भी हो सकता है, A यह हो सकता है, और E यह भी हो सकता है, ठीक ह तो यह A, E दोनों हो सकते है, अब F, D और B के मद्द है, F जो है, वो D और B के मद्द है, तो F को हमने यहाँ बठाया है, यह D भी हो सकता है, यह B भी हो सकता है, लेकिन अभी हमने जगे की पैज़े से D और B ही लिख दिया है, चलिए हम यहाँ लिख देते हैं D, B, ठीक है, अब B और E के ठीक बाएं हैं, अब B जो है वो ठीक E के बाएं हैं, तो B हमारा ये है, अगर हम यहाँ पर E रखते हैं, तो यह बाएं बोल रहा है, अगर यहाँ पर हम D रखते हैं, तो यह हमारा बाएं नहीं आएगा, तो यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ से हमे D को हटाना होगा और यहां से हमें A को हटाना होगा तो यह हमारा सही paragraph बन जाता है B के यहां पर बाएं कौन हो गया E हो गया और यहां से हमें क्या हटाना होगा E तो इस तरह से हमारा बन गया अब हमें बताना है questions के answer A के ठीक बाएं कौन बैठा है तो यह A है उसके ठीक बाएं कौन बैठा है तो friends इसका जो right answer है कि A के ठीक बाएं कौन बैठा है तो A के ठीक बाएं को बैठा है हमारा यहाँ पर C तो option A हमारा यहाँ पर correct है I hope यह table आपने बना ली होगी Next है D के सापेक्ष E का क्या इस्थान है यानि कि हमें बताना है D के सापेक्ष E कौन से स्थान पर बैठा है ठीक बाएं और दाएं और दूसे स्थान पर दाएं और तीसे स्थान पर या फिर बाएं और दूसे स्थान पर तो friends यहाँ पर अगर हम देखे हैं इसकी position D की क्या position है E से तो D के सापेक्ष E जो है वो दाई और बैठा है तीसे स्थान पर, यानि कि दाई साट बैठा है उसके तीसे स्थान पर, तो यहाँ पर जो हमारा option है, वो हमारा option दाई और तीसे स्थान पर, C हमारा बिल्कुल correct answer है यहाँ पर, वो उसके दाई और तीसे स्थान पर बैठा है, Next है E वा F के बीच में कौन है D है A है या B है तो हमें बताना है तो बहुती सिंपल आंसर है Friends E और F के बीच में हमारा बैठा है यहाँ पर B तो Option C है यहाँ पर हमारा correct आंसर है Next है कुल्दी जो की सुभास का छोटा भाई है उत्तम से बड़ा है प्रकाश जो की 37 से छोटा है सुभास से बड़ा है सभी में सबसे बड़ा कौन है तो यहाँ पर हमको एक पहले table बनानी होगी जिस table के थुरू हम यहाँ पर पता लगा सकते हैं कि कौन किस से कितना बड़ा है अब इस question को solve करते हैं कुलदीप सुभास का छोटा भाई है तो यह आगया हमारा सुभास सुभास का छोटा भाई है और उत्तम से बड़ा है उत्तम से बड़ा है प्रकाश जो की 37 से आयू में छोटा है ठीक है प्रकाश 37 से छोटा है यानि कि प्रकाश अब यहाँ आ सकता है बनकर आईगी वो होगी हमारी सतीश, प्रिकाश, सुभाश, कुल्दीप और उत्तम. अब हमें बताना है इसका राइट आंसर जो इनके कॉशन्स के अकॉर्डिंग है कि यहाँ पर सबसे बड़ा जो है वो कौन है? प्रिकाश है, कुल्दीप है, सतीश है या फिर उत्तम है तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो सबसे बड़ा परसन है वो है सतीश ओप्शन टी यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर है नेक्स्ट है इस आलेक को हमें बताना है और इसको पूर्ण करना है तो फ्रेंड्स देखिए इसकी अंदर क्या दे रखा है फॉर्मला एक वन इंटू टू, मल्टिप्लाइ करके देखते हैं एक का दो से मल्टिप्लाइ किया, दो दूनी चार साथ का एक से मल्टिप्लाइ किया, साथ गम साथ और उसका स्कौर किया 7 का यहाँ पर 2 का स्क्वाइर किया 4 यहाँ 7 का स्क्वाइर किया 49 यहाँ 4 और 2 4 चार दूनी यहाँ पर हो गया 8 8 अठो अठो 64 और यहाँ पर अब हम किसका मल्टिप्लाइ करेंगे कि यहाँ पर 81 आ जाए तो friends अगर हम यहाँ पर देखें कि 81 कैसे आएगा तो हम यहाँ पर कर सकते हैं कि 81 फैल है तो हम यह देख लेते हैं किसका स्क्वाइर है तो 81 स्क्वाइर होता है हमारा 9 का तो हमें यहाँ पर 9 लेकर आना है तो 3 का किसमे मल्टिप्लाइ करें कि 9 आ जाए तो friends अपकोस यहाँ पर जो option होगा हमारा वो होगा 3 क्योंकि 3 को 3 से मल्टिप्लाइ करेंगे तो आएगा हमारा 9 और 9 से हमारा अगर हम उसका square करेंगे तो आजाएगा 81 तो option C यहाँ पर हमारा correct answer है next है निमलिखित उपक्रम में ऐसे कितने 5 हैं जिनके ठीक बात 2 वा ठीक पहले 8 है तो friends इस digit को देखने से पहले आप सबसे पहले अपनी एक series बना लेजिए जैसे कि यहाँ पर कितने 5 हैं जिसके ठीक बात 2 और जिसके ठीक पहले 8 है यानि कि आपको यह वाली series देखने है 852 जहाँ पर चो रहाओ तो friends starting में 852 है उसके बाद 852 यह है और उसके बाद 852 वो यह है तो friends यहाँ पर यह कितनी बार आया यह आया दो बार वह सुरी तीन बार आया तो option D यहाँ पर हमारा correct है जो की है 3 next है यदि A का आर्थ है plus B का आर्थ है minus C का आर्थ है into तो 10 C P A 4 C 4 B 6 का क्या मान होगा तो हमें बताना है तो पहले देख लेते हैं 10 C C का मतलब होता है into यानि कि 4 फिर यह क्या बोल रहे है A A का मतलब क्या है plus फिर क्या बोल रहे है 4 C P यानि कि 4 into 4 फिर A B 6 B का मतलब है minus 6 तो अब हमें इसको निकालना है तो friends अगर हम इस तरह से इसकी digit बनाएंगे तो 4 into 10 कितना हो गया हमारा 40 और 4 into 4 कितना हो गया 16 ठीक है अब 40 प्लस यहाँ पर कितना आ गया 16 minus 6 तो यह हमें हमारी निकल कराई digit 40 plus 16 plus 6 अब हम यहाँ पर 16 में से 6 यह minus कर देते हैं तो हमारी पास क्या निकल कराया 40 plus 10 जिसको हम प्लस करेंगे तो हमारा आंसर अजाएगा 50 तो यहाँ पर option B हमारा correct है जो कि है 15 नेक्स्ट है एक महिला की और इशारा करते हुए एक विक्ति ने कहा उसकी मा मेरी मा की इकलोती पुत्र है महिला का उस विक्ति से क्या संबंद है पिता है बाई है चाचा है मामा है तो फ्रेंड्स हम यह relation अपने उपर लेके सोचते हैं एक विक्ति है यानि कि एक विक्ति मान लेते हैं वो मैं हूँ मैं किसी से बोल रही हूँ कि उसकी मा मेरी मा की इकलोती पुत्र है तो बताए उस महिला का उस विक्ति से क्या संबंद है तो मैं किसी अगर बच्ची से बोलूँगी कि उसकी मा मेरी मा की यानि कि मेरी मा की तो क्या हो गई, उसकी बेटी हो गई, की इकलोती पुत्र है, तो उसकी बेटी कौन होगी, उसकी बेटी मेरी क्या होई, बती जी, तो यहाँ पर option क्या होगा, मैं उसका कौन लगा, मामा, तो यहाँ पर option D, यहाँ पर हमारा correct है, next है, नीचे दिये गए नहीं बनाया जाएगा वो है देखें ये हम बना सकते हैं round हम बना सकते हैं यहाँ पर हम बना सकते हैं drown नहीं बना सकते हैं drop बना सकते हैं क्योंकि friend drown में क्या है यहाँ पर w आ रहा है और w देखें यहाँ पर हमारे spelling में नहीं है तो यहाँ पर option C हमारा correct है तो यहाँ पर जो word हम नहीं मना सकते हैं वो है option C जो कि है drown next है नीचे दिये गए वेन आकृतियों में लड़का लड़की हैं वों बच्चे के संबंद को दर्शाने के लिए सरुत्तम विदी है तो friends हमें बताना है कि सरुत्तम कौन सा है यहाँ पर यह circle के अंदर circle circle दे रखा है यह हमारा नहीं होगा क्योंकि लड़का लड़की gender-wise अलग है तो हम उनको एक ही जगे treat नहीं कर सकते और यहाँ भी इन दोनों की बीच में किसी तरह का कोई relation नहीं बताया जा रहा तो हम यह relation शूर नहीं कर सकते और यह तीनों बच्चों में लड़का भी आ सकता है लड़की भी आ सकते हैं तो इन तीनों को अलग भी नहीं कर सकते तो हमारा जो right answer होगा वो होगा option C जैसे की बच्चे जिसमें लड़का भी आ गया और लड़की भी आ गई तो यह वाला option हमारा correct है next है यदि किसी मा की दसवी तारिक रविवार से तीन दिन पहले पढ़ती है तो मा की दूसी तारिक कि जिन पढ़ेगी तो हमें बताना है कि अगर कोई तारिक तीन दिन पहले पढ़ रहे तो उससे क्या होगा तो friends यह देखिए दस तारिक से साथ दिन पूर्फ तीन तारिक आती है गुरुवार को और दो तारिक का दिन क्या होगा फर यहाँ पर तो friends दूसी तारिक का जो यहाँ पर वो होगा राइट आंसर वो होगा option C बुद्वार तो यहाँ पर जो दूसी तारिक किस दिन की पढ़ेगी तो वो पढ़ेगी बुद्वार की next है एक ब्रक्ष पर पंद्रा कबूतरों का जुन बैठा है एक सिकारी उस जुन पर बंदूक से गोली डागता है जिस कारण दो कबूतर मर जाते हैं कितने कबूतर वहां रहे गए बता़े friends पंद्र कबूतर का जुन था एक सिकारी उस जुन पर बंदूक से गोली दागता है जिस कारण दो कबूतर मर गये शेष वहां कितने कबूतर रहे गए भहती Simple Answer है friends बताईे इसका क्या होगा Right Answer तो friends इसका जो right answer है वो है option D जो 6 कभूतर वहां रहे गए वो थे 2 2 कभूतर अब वहां रहे गए क्योंकि जो गोली जो दाखता है वो 2 कभूतर वहां पर मर जाते हैं और वागी तो सब उठ जाएंगे जो right answer है वो है option C 2 next है यदि 8 x 4 42 6 x 6 33 2 x 2 11 4 x 6 23 2 x 8 तो क्या होगा तो friends हमें यह देखना है कि इसमें ऐसी कौन सी चीज़ यहां पर वो चल रही है series जिसके according यहां पर यह answer आया friend 2 x 2 4 का अगर 8 से multiply किया जाए 42 अगर आया तो इसमें 4 x 8 या क्या होता है 32 उसमें अगर 10 x 8 किया तो 42 अगर हम 6 और 6 36 36 में अगर हम फिट से add करेंगे 10 तो हमारा आएगा 46 लेकिन यहां पर 30 और यहां पर अगर हमें लाना है 33 तो यह वाले series तो इसकी नहीं होगी हम इसमें निकालते हैं हम एसा करके चलते हैं कि इनका जो sign है वो अलग कर देते हैं एट फूर अपॉन टू कितना हो गया 42 6, 6 अपॉन 2, 33 2, 2 अपॉन 2, 11 ठीक उसी तरह से 46 अपॉन 2, 23 28 अपॉन 2, 16 स्वरी, 14 तो यहां पर जो answer आएगा वो होगा option D, 14 नेक्स्ट है अंग्रेजी शब्द को उसके अनुसार कौन से सब्द तीसरे क्रमांग पर व्यवस्थित होगा तो friends हमें यहां पर फिर dictionary की according देखना है तो पहले हम लिखते हैं S उसके बाद चारों में ही H दे रखा है हम 3rd word देखेंगे 4th word देखेंगे N, N इसमें आ रहा है A, यह तो बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि यह बिल्कुल ही नीचे चला गया फिर है S, H, A, M तो दूसरा word हमारे पास क्या आ गया M ठीक है तो यानि कि यह हमारा 1st world है हम इन दोनों में मैच करेंगे तो हमारा शंकर के पहले आता है तो यहाँ पर होगे हमारा दूसरा world शंकर तीसरा बर्ड होगे हमारा शानता चौथा बर्ड होगे हमारा श्याम तो friends यहाँ पर इन्होंने हमसे क्या बूचा है हमें यहाँ पर बताना है कि तीसरा शब्द यहाँ पर कौन सा आता है तो friends यहाँ पर जो हमारा right answer होगा वो होगा option A, Santa Next है एक अर्थपूर्ण शब्द बनाने के लिए अक्षिनों को पुना विवस्थित करके उनका मद्याक्षर कीजिए यानि कि हमें बताना है कि इससे क्या बनेगा E, S, U, R, N E, S, U, R, N Sure नहीं होगा N, U, R, S, E Friends इसका जो meaning बनेगा वो होगा N, U, R, S, E और हमें इन्होंने क्या पूछा है तो उसका मद्याक्षर बताईए क्यांकि मद्य में कौन सा अक्षर आ रहा है तो Friends यहां पर मद्य में आ रहा है वो है Option R तो Option D यहां पर हमारा Correct है जो की है R तो Friends I hope यहां पर आपको यह Practice Guide पसंद आया होगा जो इससे remaining 25 questions है उसको हम next video में discuss करेंगे I hope यह video आपके लिए helpful रही हो कोई भी question में अगर आपको doubt लगता है तो आप नीचे comment section में लिख सकते हैं और किसी भी तरह की कोई भी query हो या फिर आपको कोई request हो किसी particular topic को लेके तो आप नीचे comment section में लिख सकते हैं हम कोशिश करेंगे जल से जल उसको पूरा करने की और इस video को like कीज़े अपने friends के शेर कीज़े next video में हम फिर मिलते हैं और विच्छी videos के साथ तब तक के लिए बाई बाई